नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं एक बार फिर उपस्थित हूँ एक नई वीडियो के साथ। मित्रों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ त्रिकोणमितीय मानों की सारणी बनाने की एक बहुत ही आसान ट्रिक लेकर। साथ ही आपको त्रिकोणमिति के कई फॉर्मूले और बिना वैल्यू याद किए सभी त्रिकोणमितीय मानों को निकालना भी सिखाऊंगा। यकीन मानिए, आपको कुछ याद ही नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ देखते ही देखते आप आसानी से सीख जाएंगे और त्रिकोणमितीय मानों को याद करने के झंझट से भी बच जाएंगे। इसलिए आज की वीडियो को अंत तक जरूर देखें। किंतु आगे बढ़ने से पहले निवेदन करूंगा, यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें तथा बराबर में दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी वीडियो अपलोड होते ही तुरंत आपको सूचना मिल जाया करे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो मित्रों चलिए शुरू करते हैं। मित्रों trigonometry में हमारे पास छह त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, sine, cos, tan, cosec, sec, cot. और जीरो से लेकर नब्बे तक की वैल्यूज़ हमें लगभग याद होनी चाहिए। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हमको ये वैल्यू याद नहीं हो पाती, तो इसलिए मैं आपको बहुत ही शॉर्टकट तरीका बता रहा हूँ। इससे आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और किसी भी सवाल में हम जीरो से लेकर नब्बे तक की कोई सी भी वैल्यू लगा सकते हैं। इसके अलावा आप तीन सौ साठ तक की भी वैल्यू इसी टेबल से निकाल सकते हैं मित्रों, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही शॉर्टकट तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे ये लिख लेना है इस टेबल में। और यहाँ पर काउंटिंग शुरू करेंगे हम जीरो से, जीरो, वन, टू, थ्री और फोर। यहाँ पर जीरो से लेकर चार तक की काउंटिंग हम लिख लेंगे, गिनतियाँ लिख लेंगे और इस सबको हम चार से भाग कर देंगे, upon four, upon four, upon four, upon four, upon four. ठीक है मित्रों, अब हम क्या, हमको करना क्या है, हमको करना क्या है कि जो सिंपल हो सकता है उसको सिंपल करके लिख लीजिएगा। ये वन हो जाएगा, ठीक है, ये टू वन जा टू, टू टू जा फोर, यानी ये वन अपॉन टू हो जाएगा। बाकी किसी का संक्षिप्त रूप तो नहीं आ सकता। अब इस सभी का हम वर्गमूल ले लेंगे, ठीक है मित्रों, इसका हमें वर्गमूल ले लेना है, ठीक है, सभी का वर्गमूल ले लेंगे, इसका वर्गमूल ले लेंगे, ठीक है, इसका वर्गमूल लेंगे यानी वन का वर्गमूल लेंगे, ठीक है। तो सब zero one two three four लिखने के बाद फोर से हमें डिवाइड कर देना है, उसके बाद सभी का वर्गमूल लेना है। तो ये मित्रों क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट फोर का वर्गमूल जो आता है वो जीरो ही आएगा, क्योंकि जीरो होती है वैल्यू। वन का वर्गमूल वन हो जाएगा और नीचे फोर का वर्गमूल टू हो जाएगा। यहाँ पर मित्रों वन का वर्गमूल वन आ जाएगा और टू का वर्गमूल वन रूट टू आ जाएगा, ये वन वन रूट टू हो गया। थ्री का रूट थ्री रूट थ्री लिखा जाएगा, फोर का रूट टू हो जाएगा और वन का रूट वन होता है। तो मित्रों ये वैल्यूज हमारी सबसे पहले साइन की वैल्यूज हो गई। अब इसी साइन की वैल्यूज से हमारी सभी ये वैल्यूज निकलने वाली हैं, ठीक है, बहुत ही आसानी से निकल जाएंगी मित्रों, ध्यान से देख लीजिएगा। मित्रों नाइन्टी है ये, नाइन्टी के बाद साइन कॉस में बदल जाता है, यानी ये सारी वैल्यूज पलट जाएंगी, ठीक है। तो ये वन को हम यहाँ लिख देते हैं, ठीक है, इस रूट थ्री बाई टू को यहाँ लिख देते हैं, one upon root two same यहीं रहेगा, इस वन अपॉन टू को यहाँ लिख देते हैं और इस ज़ीरो को यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। तो साइन कॉस, साइन की जो वैल्यूज थी नब्बे से आगे चलने पर हमारे पास चेंज हो जाती हैं, तो नब्बे से आगे के लिए फिर हम ये वैल्यू लिखते हैं, तो इसलिए ये पलट जाती हैं। तो वो साइन ज़ीरो और कॉस नब्बे एक सा आएगा, ठीक है। इसी प्रकार साइन तीस और कॉस साठ एक सा आएगा और पैंतालीस में दोनों के मान सेम आएंगे, ठीक है। अब बारी आती है टेन की। मित्रों हम जानते हैं टेन होता है साइन अपॉन कॉस, ठीक है, साइन अपॉन कॉस होता है। तो इसलिए अब जो हम वैल्यू निकालने वाले हैं मित्रों वो आप ध्यान से देख लीजिएगा। तो ज़ीरो अपॉन वन यानी ये साइन है, ये कॉस है, ज़ीरो अपॉन वन यानी ज़ीरो अपॉन वन, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी मित्रों, ये ज़ीरो हो जाएगी, यानी टेन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। अब इसके अपॉन करेंगे, टू से टू कट जाएगा, वन अपॉन रूट थ्री आ जाएगा, वन अपॉन रूट थ्री हो जाएगा। मित्रों वन अपॉन रूट टू से one upon root two cancel हो जाएगा अपॉन में, तो वैल्यूज आ जाएगी वन। यहाँ पर टू से टू कैंसिल हो जाएगा, वैल्यू आ जाएगी रूट थ्री। और मित्रों ये आ जाएगा one upon zero. One upon zero को हम बोलते हैं नॉट डिफाइंड, ठीक है, इसको ज्ञात नहीं कर सकते हम लोग, ठीक है। चलिए कॉसेक की बात करते हैं। मित्रों कॉसेक मैं बताना चाहूँगा, कॉसेक जो होता है वन अपॉन साइन होता है, ठीक है, ठीक है। कॉसेक की वैल्यू जो होती है वन अपॉन साइन होती है, तो साइन की जो वैल्यूज होगी उसको हम सीधा पलट देंगे, यानी ज़ीरो। और ज़ीरो को जब हम ज़ीरो अपॉन वन समझ लीजिए, तो वन अपॉन ज़ीरो करेंगे तो फिर से नॉट डिफाइंड आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा, नॉट डिफाइंड, ठीक है, नॉट डिफाइंड आ जाएगा। इसके बाद इसका रिवर्स कीजिएगा, टू अपॉन वन हो जाएगा, इट मीन्स ये टू हो जाएगी। इसका रिवर्स कीजिएगा साइन का, है ना, root two upon one, it means root two हो जाएगा। इसका रिवर्स कीजिएगा, टू अपॉन रूट थ्री हो जाएगा, और वन का रिवर्स वन होता है, ठीक है। सेक के बारे में बताना चाहूँगा मित्रों, सेक होता है वन अपॉन कॉस, ठीक है। अब वन अपॉन कॉस निकालना है तो कॉस की वैल्यू यहाँ पर आपके पास है, तो वन का अपोजिट भी वन ही होता है, यानी रिवर्स, ठीक है। अब इसका रिवर्स कीजिएगा, इस कॉस का टू अपॉन रूट थ्री हो जाएगा, टू अपॉन रूट थ्री हो जाएगा। इसका करेंगे रूट टू हो जाएगा मित्रों, ठीक है। इसी प्रकार हम वन अपॉन टू का रिवर्स करेंगे, टू अपॉन वन हो जाएगा, यानी टू आ जाएगा। और ज़ीरो, ज़ीरो का जब हम ज़ीरो अपॉन वन है तो ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन ज़ीरो, यानी कि फिर से नॉट डिफाइंड, ठीक है, नॉट डिफाइंड आ गया। अब करना क्या है, कॉट। कॉट मित्रों होता है वन अपॉन टेन, ठीक है, वन अपॉन टेन करते चलते हैं। अब टेन हमारे पास यहाँ आता है ज़ीरो, तो ज़ीरो का जब हम फिर से अब रिवर्स करेंगे तो हमारे पास आएगी वैल्यू नॉट डिफाइंड, ठीक है। यहाँ चलते हैं, ये आ जाएगी वन अपॉन रूट थ्री का रिवर्स हो जाएगा रूट थ्री, ठीक है। इसी प्रकार वन का रिवर्स वन हो जाता है, रूट थ्री का रिवर्स वन अपॉन रूट थ्री हो जाता है, और नॉट डिफाइंड का जो रिवर्स होगा वो ज़ीरो हो जाएगा। तो देखिए कितना इजी था, आपको कुछ नहीं करना था, zero one two three four लिखना था, फोर से डिवाइड करना था, उसका वर्गमूल लेना था, ये वैल्यूज आ जाएंगी। इस वैल्यू को आप पलट दीजिएगा, ये वैल्यू यहाँ आ गई, ये वाली वैल्यू यहाँ आ जाएगी, ये यहीं रह जाएगी, वन अपॉइंट टू यहाँ आ जाएगा, ये ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो साइन कॉस निकल गया। अब साइन अपॉन कॉस करते हैं तो टेन आ जाएगा, zero upon one, this value upon this one, this value upon this one, this value upon this one and this value upon this one कर देंगे तो ये टेन की वैल्यू आ गई मित्रों। कॉसेक वन अपॉन साइन, इसका रिवर्स कर देंगे सभी वैल्यूज का। सेक वन अपॉन कॉस, तो इस इन सभी वैल्यूज का आप क्या कर देंगे, रिवर्स कर देंगे। इसी प्रकार कॉट के लिए टेन को सबको रिवर्स कर देंगे तो ये वैल्यूज हमारी आ जाएंगी। बहुत ही इजीली आपको ये टेबल याद हो जाएगी, ठीक है। चलिए इसके आगे का मैं टॉपिक बताता हूँ आपको। तो चलिए मित्रों, अब बात करते हैं 90 से लेकर 360 तक के त्रिकोणमितीय अनुपातों का मान निकालने की। मित्रों कुछ नोट्स हैं वो आपको ध्यान रखने होंगे। कोई वैल्यू अगर हमारे पास 90 से ज़्यादा है और 90 से कम है तब त्रिकोणमितीय अनुपातों का एक दूसरे में परिवर्तन यानी इंटरचेंज हो जाता है, यानी 90 प्लस थीटा और 90 माइनस थीटा, थीटा कोई भी कोण हो सकता है। इसी प्रकार 270 प्लस थीटा और 270 माइनस थीटा में त्रिकोणमितीय अनुपातों का एक दूसरे में परिवर्तन यानी इंटरचेंज हो जाता है। किंतु यदि कोई राशि हमें दे रखी है, कोई कोण ऐसा दे रखा है कि 180 प्लस थीटा, 180 माइनस थीटा या 360 प्लस थीटा, 360 माइनस थीटा की फॉर्म में लिखे हैं उसको, तो उस स्थिति में त्रिकोणमितीय अनुपातों में कोई परिवर्तन नहीं होता है ना, नो इंटरचेंज। और जब भी इंटरचेंज होगा और नहीं होगा तब हमें चिन्हों का प्रयोग जरूर करना होगा, ठीक है। तो चिन्हों का प्रयोग करने के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा किस प्रकार हम चिन्हों को यूज़ करेंगे। इसके लिए मैं आपको एक चतुर्थांश बनाकर दिखाता हूँ मित्रों। ये एक चतुर्थांश बना रहा हूँ मैं, क्वाड्रेंट, ठीक है। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है और ये फोर्थ है। अब 90 से लेकर 360 के बीच में जब भी कोई हमें राशि निकालनी होगी हम इस चतुर्थांश का प्रयोग करेंगे। हमें कोई भी वैल्यू याद करने की जरूरत नहीं है, केवल जो 90 तक की हमने वैल्यू 0 से 90 तक की वैल्यू हमने याद की होंगी, जो टेबल के द्वारा निकाली होंगी, केवल हम उसी के द्वारा सारा प्रश्न हल कर सकते हैं। तो मित्रों, मैं आपको एक बहुत छोटा सा एक formula लिख के दे रहा हूँ, all silver tea cup. All silver tea cup, ये एक शॉर्टकट है याद रखने के लिए, ठीक है। ये शॉर्टकट है इन चिन्हों का। आल का मतलब सब, यानी ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है और ये फोर्थ चतुर्थांश के लिए माना गया है। तो आल में सभी प्लस होंगे, आल पॉजिटिव, यानी जितने भी छह के छह त्रिकोणमितीय अनुपात हैं, sine, cos, tan, cosec, sec, cot, वो सब इस पहले वाले में प्लस के होंगे। Silver S, S for sine, sine और इसका अपोजिट होता है कॉसेक, तो साइन और कॉसेक पॉजिटिव होंगे, बाकी सब माइनस के होंगे, ठीक है। मैं बता रहा हूँ मित्रों नब्बे से ज़्यादा, ठीक है, नब्बे से ज़्यादा आगे तक। फिर यहाँ पे एक सौ अस्सी आ जाता है। अब एक सौ अस्सी से ज़्यादा वाले में देखते हैं तो ये, ये मित्रों ये ज़ीरो होता है, ये आपका ये नब्बे होता है, ये एक सौ अस्सी होता है और ये वाला दो सौ सत्तर अंश होता है, ठीक है। तो अब क्या करना है, all silver T, T means tan, तो यहाँ पर टेन और इसका अपोजिट कॉट, ये दोनों पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। इसी प्रकार फोर्थ वाले में cup, cup for cos, cos और इसका अपोजिट सेक, तो ये दोनों पॉजिटिव होंगे। बाकी इनके अलावा सभी जो चार चार त्रिकोणमितीय अनुपात, यहाँ पर चार बच्चे, यहाँ चार बच्चे, यहाँ चार बच्चे, वो सब क्या हो जाएंगे, निगेटिव हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मित्रों, अब मैं आपको ले चलता हूँ त्रिकोणमितीय अनुपातों का परिवर्तन में, जो मैंने आपको बताया था कि त्रिकोणमितीय अनुपातों का एक दूसरे में परिवर्तन कैसे होता है। नब्बे प्लस थीटा, नब्बे माइनस थीटा, दो सौ सत्तर प्लस थीटा और दो सौ सत्तर माइनस थीटा में परिवर्तन होगा। किस प्रकार होगा मित्रों, साइन का परिवर्तन हो जाएगा कॉस में, ठीक है, कॉस का हो जाएगा साइन में, कॉसेक का चेंज हो जाएगा सेक में और सेक का चेंज हो जाएगा कॉसेक में, ठीक है, ये इंटरचेंज हो जाता है आपस में, ठीक है। कॉट का चेंज होता है टेन में और टेन का चेंज होता है कॉट में। यानी जब भी साइन नब्बे प्लस थीटा, नब्बे माइनस थीटा, दो सौ सत्तर प्लस थीटा, दो सौ सत्तर माइनस थीटा लिखा होगा तो उसको हम कॉस में चेंज कर देंगे। मैं एक करके दिखाता हूँ आपको, जैसे साइन नब्बे प्लस थीटा है, ठीक है मित्रों, तो साइन नब्बे प्लस थीटा, साइन किसमें बदलेगा, कॉस में, तो ये हो जाएगा कॉस थीटा। अब एक चीज देखिएगा, ये 90 में जुड़कर 90 प्लस थीटा, 90 में जुड़कर किस किस उसमें गया, किस क्वाड्रेंट में गया, सेकंड में, ठीक है। और मैंने आपको बताया था सेकंड में जो साइन होता है वो प्लस का होता है, तो इसका जो साइन हो जाएगा वो प्लस हो जाएगा। अगर आप मान के चलें कॉस 90 प्लस थीटा है, ठीक है मित्रों, तो कॉस का चेंज होगा साइन में, ठीक है, लेकिन ये 90 प्लस थीटा 90 में ऐड हो रहा है तो ये सेकंड में पहुंच जाएगा, है ना। और सेकंड में कॉस किस चीज़ का होता है, कॉस होता है माइनस का, इसलिए हम यहाँ पर माइनस लगाएंगे, ठीक है। मैं आपको एक 180 का करके बताता हूँ। जैसे मान लीजिएगा साइन 180 प्लस थीटा है, तो मित्रों साइन 180 में चेंज होगा नहीं होगा, ठीक है, तो साइन थीटा ही रहेगा, ठीक है, साइन का साइन ही रहेगा क्योंकि 180 में कोई चेंज नहीं होता। और 180 प्लस थीटा थर्ड, ये थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंच गया, ठीक है। थर्ड क्वाड्रेंट में साइन काहे का होता है, माइनस का होता है, क्योंकि टेन और कॉट होते हैं थर्ड में प्लस के, तो ये साइन माइनस का हो जाएगा, ठीक है। अभी हम एक और करते हैं क्वेश्चन। जैसे मान लीजिएगा टेन है, टेन है 180 प्लस थीटा, तो मित्रों 180 प्लस थीटा, ठीक है, ये टेन किस में चला गया, थर्ड में चला गया। थर्ड में टेन किस चीज़ का होता है, थर्ड में टेन प्लस का ही होता है, तो प्लस ही रहेगा। और टेन 180 में कोई भी चेंज नहीं होता, तो टेन थीटा ही रहेगा। किंतु ये अगर दो सौ सत्तर प्लस थीटा लिखा हो मित्रों, 270 प्लस थीटा, अब आप देख लीजिएगा 270 प्लस थीटा है तो टेन 270 में जुड़कर चला गया, 270 से आगे फोर्थ क्वाड्रेंट आ गया, फोर्थ में टेन होता है माइनस का, ठीक है, टेन 270 में बदलेगा, मैंने बताया था 270 में चेंज होता है, तो टेन किस में बदलता है, टेन बदलता है कॉट में, तो ये आ जाएगा कॉट थीटा। तो इस प्रकार हमारा कन्वर्जेशन होता है, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया कि त्रिकोणमितीय अनुपातों का परिवर्तन किस प्रकार होगा, आपस में संबंध क्या। अब संबंध के बारे में बात कर लेते हैं। तो मित्रों साइन जो थीटा होता है वो वन अपॉन कॉसेक थीटा होता है, ठीक है। इसी प्रकार कॉस थीटा जो होता है वन अपॉन सेक थीटा होता है, और जो टेन होता है टेन थीटा वो वन अपॉन कॉट थीटा होता है। इसके अलावा हम कॉट थीटा को cos theta upon sine theta भी पढ़ते हैं। टेन थीटा को sine theta upon cos theta पढ़ते हैं। ये इनमें आपस में संबंध होता है। ठीक है मित्रों, इनको बहुत अच्छी तरह से आप ध्यान कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। बाकी इन सभी प्रश्नों की पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं। मित्रों, उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। कृपया वीडियो को लाइक करते चलें। चलिए आगे चलते हैं, नए टॉपिक पर बात करते हैं। तो चलिए मित्रों, अब बात करता हूँ त्रिकोणमितीय सूत्र निकालने के बारे में। तो मैं बताना चाहूँगा, हम त्रिकोणमिति में मेन मुख्य रूप से मेन जो हमारा formula है वो हम ये पढ़ते हैं, sine square theta plus cos square theta equal to one. ठीक है, ठीक है। इसी तरह हम दूसरा formula पढ़ते हैं, one plus cot square theta equal to cosec square theta. ठीक है, और तीसरा एक और महत्वपूर्ण formula होता है one plus tan square theta equal to sec square theta. तो मित्रों, कभी-कभी ये फॉर्मूले हमें याद नहीं रहते हैं, तो हम इसको निकाल भी सकते हैं, और निकालने का मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूँ। ये फॉर्मूले भी अगर आप केवल एक ही formula याद कर लें तो उससे भी ये, ये वाले सभी फॉर्मूले निकल जाएंगे। किंतु सबसे पहले मैं बात करता हूँ इस फॉर्मूले की कि ये formula कहाँ से आया। ठीक है, तो देख लीजिए मित्रों, मैं एक समकोण त्रिभुज बना रहा हूँ। ठीक है, और इसमें हम ये थीटा मान लेते हैं कोण को यहाँ पर। ठीक है, तो ये थीटा मान लिया हमने, ये ए, ये बी और ये सी भुजा हो जाती है। तो आप मित्रों एक चीज़ जरूर जानते होंगे। ठीक है, अब एक चीज़ आपको मैं बताने वाला हूँ कि pythagorus theorem क्या होती है। वो होती है कर्ण का वर्ग, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग यानी बी का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ये होता है। ठीक है, अब यहाँ पर हमें इन ए बी सी की वैल्यू इस थीटा के क्रम में लगानी है। मित्रों बताना चाहूँगा कि इन थीटा के रूप में इन भुजाओं की क्या वैल्यू होगी। ठीक है, देख लीजिए यहाँ पर अगर मैं साइन थीटा की बात करूं, साइन थीटा, साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण। ठीक है, साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब हमारे पास हो गया बी, ठीक है बी, और कर्ण हो गया सी, ये साइन थीटा हो जाएगा। तो मित्रों बी की वैल्यू आ जाएगी सी साइन थीटा। ठीक है, इसी तरह से अगर मैं कॉस थीटा की बात करूं तो कॉस थीटा होता है आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। ठीक है मित्रों, कॉस थीटा होता है आधार बटे कर्ण। तो कॉस थीटा आधार हमारे पास ए है यहाँ पर और कर्ण है हमारे पास सी। ठीक है, तो आप देख लीजिएगा। तो यहाँ से हमने किसकी वैल्यू निकाल लेनी है, ए की वैल्यू निकालनी है। ये हो जाएगा सी कॉस थीटा। अब ए की वैल्यू भी हमारे पास है, बी की वैल्यू भी हमारे पास है, ए और बी की वैल्यू मित्रों हम यहाँ पर लगा देते हैं। तो C square equal to B square plus A square, ठीक है, और C square is equal to B square, है ना। बी की वैल्यू हमारे पास है C square sine square theta, तो बी स्क्वायर का मान कितना हो गया, C square sine square theta, क्योंकि बी की वैल्यू सी साइन थीटा थी तो स्क्वायर कर दिया। इसी प्रकार ए स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर कर देंगे, C square cos square theta. मित्रों यहाँ से सी स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, sine square theta plus cos square theta हो जाएगा, ये सी स्क्वायर हो जाएगा, सी स्क्वायर से सी स्क्वायर एक बार कट जाएगा, तो आपका पास formula आ जाएगा sine square theta plus cos square theta equal to one. ये पहला formula आपका आ चुका है। इसी फॉर्मूले से अन्य दो फॉर्मूले हम निकालेंगे। मित्रों एक चीज मैं आपको बताना भूल गया, आपने यहाँ देखा होगा हमने कॉस थीटा लिखा, साइन थीटा लिखा, टेन थीटा भी होता है। तो इन सब का मान आधार, कर्ण और लंब के पदों में क्या-क्या होते हैं, उसके लिए मैं आपको एक शॉर्टकट ट्रिक बताने वाला हूं। ठीक है, साइन, कॉस, टेन निकालने के लिए कॉसेक, है ना, सेक और कॉट का मान लंब, आधार और कर्ण के रूप में। ठीक है, वो sine, cos, tan, cosec, sec, cot का मान आधार कर्ण के रूप में क्या-क्या होता है, इसके लिए मैं आपको दो तरीके बता रहा हूं मित्रों, दो तरीके बताने वाला हूं। पहला है हिंदी मीडियम का, हिंदी मीडियम के लिए, और सेकंड बता रहा हूं इंग्लिश मीडियम में। ठीक है, तो लंब को हम, लंब जो होता है हमारा, उसको हम प्रदर्शित करेंगे एल से, आधार को प्रदर्शित करेंगे ए से, और कर्ण को प्रदर्शित करेंगे के से। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, जो लंब होता है लंब को हम पी बोलते हैं, परपेंडिकुलर बोलते हैं, ठीक है। आधार को यहाँ पर हम बेस बोलते हैं बी, और जो कर्ण होता है उसको हाइपोटेनस बोलते हैं, वो एच होता है, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा यहाँ पर। अब मैं आपको दो ट्रिक बताने वाला हूँ। यहाँ पर एक टेबल बनाऊंगा बहुत छोटी सी, जिससे आपको आसानी से याद हो जाए, ठीक है। और इसका सूत्र भी मैं आपको बताऊंगा शॉर्टकट, ठीक है मित्रों। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर हम लिखते हैं L A L K K A, यानी लाल बटे कक्का, ठीक है। यहाँ पर साइन, कॉस, टेन और ये कॉसेक, सेक, कॉट हो जाएगा। यानी साइन की वैल्यू लंब बटा कर्ण, कॉस की वैल्यू आधार बटे कर्ण, टेन की वैल्यू लंब बटा आधार। कॉसेक की वैल्यू पढ़ेंगे तो कॉसेक की तरफ से कर्ण बटा लंब, सेक की वैल्यू कर्ण बटा आधार और कॉट की वैल्यू आधार बटे लंब। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे याद करते हैं P B P H H B, यानी शॉर्टकट तरीका पाकिस्तान भूखा प्यासा और हिंदुस्तान हरा भरा। ये एक शॉर्टकट है मित्रों, इसको व्यक्तिगत ना लीजिएगा, ये केवल एक शॉर्टकट ट्रिक बना दी याद करने के लिए। पाकिस्तान भूखा प्यासा और हिंदुस्तान हरा भरा। P for Pakistan, B for भूखा, पी फॉर प्यासा, H for Hindustan, H for हरा, बी फॉर भरा। तो यहाँ पर पी फॉर परपेंडिकुलर है, एच फॉर हाइपोटेनस है, बी फॉर बेस है, एच फॉर हाइपोटेनस है, पी फॉर परपेंडिकुलर है, बी फॉर हाइपोटेनस है। तो ये याद करने का आपका तरीका हो गया। और यहाँ पे साइन, कॉस, टेन वही है सब कुछ, है ना। कॉसेक, सेक और कॉट हो जाएगा, ठीक है। ये इस तरह से आप याद कर सकते हैं। तो वहां पर जो मैंने आपको वैल्यूज बताई थी अभी, जब हमने sine square theta plus cos square theta equal to one निकाला था, तब साइन लंब बटा कर्ण लगाया था, कॉस आधार बटे कर्ण लगाया था, तो वो यहाँ से याद करके आप लगा सकते हैं। तो एक formula तो हमारा ये आ चुका। चलिए चलते हैं दूसरे फॉर्मूले की ओर। देखिए मित्रों, पहला formula हो चुका है, दूसरा formula मैं आपको यही बता देता हूँ। कुछ नहीं करना आपको, इसी फॉर्मूले में साइन स्क्वायर थीटा साइन से डिवाइड कर दीजिएगा, sine square theta plus cos square theta upon इसके नीचे भी sine square theta equal to one upon sine square theta, ठीक है।
तो sine square theta sine square theta cut के हो जाएगा वन, है ना, वन रह जाएगा। कॉस अपॉन साइन मैंने अभी पीछे बताया था आपको, है ना, कॉस अपॉन साइन कितना होता है, कॉट होता है, कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा। वन अपॉन साइन, है ना, वन अपॉन साइन, साइन में मैंने आपको साइन का संबंध बताया था कि रिवर्स होता है कॉसेक का, तो ये कॉसेक स्क्वायर थीटा हो गया। तो हमारे पास formula क्या बन गया, one plus cot square theta equal to cosec square theta. ठीक है मित्रों, अब चलते हैं थर्ड वाले फॉर्मूले की ओर। तो चलिए मित्रों, अब बताता हूं मैं आपको formula नंबर तीन। उसके लिए सबसे पहले आपको sine square theta plus cos square theta equal to one लिख लेना है। सेकंड वाले हमने फॉर्मूले में साइन से भाग किया था, यहाँ पर हमको कॉस से भाग करना है। Sine square theta upon cos square theta plus cos square theta upon cos square theta one upon cos square theta, यानी cos square theta cos square theta cos square theta से भाग कर दिया गया है। तो साइन अपॉन कॉस मैंने आपको बताया था मित्रों, ये होता है टेन स्क्वायर हो जाएगा, tan square theta plus cos से कॉस कैंसिल वन बार वन हो जाएगा, वन अपॉन कॉस सेक होता है सेक स्क्वायर थीटा। तो हमारे पास थर्ड formula भी आ चुका है, tan square theta plus one equal to sec. इस प्रकार हम अपने कोई भी formula निकाल सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन इन फॉर्मूले से हम कर सकते हैं, सिर्फ इस फॉर्मूले से याद करने से। इस फॉर्मूले को याद कर लिया तो आपके तीन फॉर्मूले याद हो जाएंगे। मित्रों पीछे हमने अभी बात किया था कि हम मान किस प्रकार निकालेंगे, 180 प्लस वाले, 180 माइनस वाले, 90 प्लस थीटा, 90 माइनस थीटा वाले किस प्रकार निकल पाएंगे। तो उसके लिए कुछ मान मैं आपको यहाँ पर निकाल के दिखाने वाला हूँ। जैसे मान लीजिए साइन 120 का मान निकालना है मित्रों, इसको करने के दो तरीके हैं, आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं, मैं आपको दो तरीके बताऊंगा मित्रों। जैसे मान लीजिएगा साइन 120 है तो इसको आप लिख सकते हैं साइन 180 माइनस साठ, ठीक है मित्रों, क्योंकि 180 में कोई परिवर्तन नहीं होता, मैं आपको बता चुका हूं, तो 180 में से घट रहा है। अब मित्रों 180 में से घटने के बाद 180 में से कुछ घट रहा है, तो 180 में कोई भी चीज़ घटेगी तो वह सेकंड में पहुंचेगी ना, यानी ये सेकंड चतुर्थांश हो गया, 180 तक सेकंड चतुर्थांश होता है। जैसे आप यहाँ देख लीजिएगा, ये जीरो, नब्बे, एक सौ अस्सी और ये दो सौ सत्तर, तो यहाँ तक 180 से कम हुआ, माइनस ही हुआ, इसका मतलब कम हुआ तो सेकंड में, सेकंड में होता है साइन प्लस का, तो ये प्लस हो जाएगा और कोई चेंज नहीं होगा, साइन किसी चीज़ में नहीं बदलेगा तो साइन साठ आ जाएगा, और साइन साठ का मान आप जानते हैं वर्गमूल तीन बटा दो हो जाएगा। और इसको आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, इसको आप लिख सकते हैं मित्रों साइन 120 इक्वल टू साइन नब्बे प्लस तीस, ठीक है मित्रों, नब्बे प्लस तीस, ठीक है, नब्बे प्लस तीस। अब साइन दूसरे में चला गया, दूसरे में फिर प्लस का है, प्लस ही लगा देंगे, है ना। नब्बे प्लस तीस, नब्बे में यहाँ पर देख लीजिएगा नब्बे, नब्बे से ज़्यादा तो इस सेकंड चतुर्थांश, सेकंड वाले चतुर्थांश में साइन प्लस का होता है, जब प्लस का होता है तो हमने प्लस लगा दिया। नब्बे प्लस तीस, अब साइन नब्बे में बदलेगा, मैंने बताया था नब्बे में बदलता है हर चीज़, साइन कॉस में बदलता है तो यहाँ लिख देंगे कॉस और तीस आ जाएगा थीटा, ठीक है, कॉस तीस, तो प्लस कॉस तीस का मान कितना होता है, कॉस तीस का मान मित्रों होता है वर्गमूल तीन बटे दो। तो दोनों तरीके से आपका मान एक सा आएगा। एक दो क्वेश्चंस मैं आपको और करके बताता हूँ। मान लीजिए आपको कॉस 135 का मान चाहिए मित्रों, ठीक है, कॉस 135 चाहिए। अब कॉस 135 को आप क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं कॉस नब्बे प्लस पैंतालीस, ठीक है मित्रों, नब्बे प्लस पैंतालीस, नब्बे प्लस पैंतालीस का मतलब क्या हुआ, नब्बे में कुछ जुड़ा, कुछ जुड़ने पर सेकंड चतुर्थांश हो गया, और सेकंड में कॉस किस चीज़ का होता है, कॉस होता है माइनस का, ठीक है, क्योंकि आपको मैंने चिन्ह पद्धति बता दी है किस चतुर्थांश में कौन सा त्रिकोणमितीय अनुपात प्लस और माइनस होता है, वो मैं आपको बता चुका हूँ, तो उससे आप देख लेंगे। दूसरे में ये वाला कॉस माइनस हो गया, माइनस का चिन्ह लगा दिया। कॉस किसमें बदलेगा, साइन में बदलेगा, साइन में बदल गया, और थीटा क्या है, पैंतालीस है, वो आप पैंतालीस लिख देंगे, तो माइनस साइन पैंतालीस हो गया, माइनस साइन पैंतालीस का मान फिर से एक बटा वर्गमूल दो हो गया है, तो ये माइनस का एक बटा वर्गमूल दो कॉस एक सौ पैंतीस का मान आ चुका है। इसको आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो मित्रों, एक सौ अस्सी में से आप चाहें कि घटा हमें कोई चेंज ना करने पड़े, कॉस का साइन में चेंज ना हो, तो इसको आप कॉस 135 को कॉस 180 माइनस पैंतालीस भी लिख सकते हैं, है ना। दस में से पाँच गया पाँच, सात में से चार गया तीन, और एक का एक, यानी एक सौ पैंतीस, एक सौ अस्सी अंश माइनस पैंतालीस लिख लिया। अब मित्रों बता देख लीजिएगा कॉस एक सौ अस्सी से घट रहा है, यानी सेकंड वाले चतुर्थांश में, और कॉस कितना होता है वहां पर, माइनस का होता है। कॉस बदलेगा नहीं, नहीं बदलेगा तो कॉस ही रहेगा, और पैंतालीस है तो पैंतालीस लिख दीजिए, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा मित्रों कॉस पैंतालीस का मान भी एक बटा वर्गमूल दो होता है। तो इन दोनों कंडीशन में हमारे पास मान एक से आएंगे, ठीक है। चलिए मैं आपको एक दो वैल्यूज और निकाल कर दिखाता हूँ। तो मित्रों मैं आपको निकाल के दिखाने वाला हूँ सेक 225 की वैल्यू, ठीक है, सेक 225, इसको आप क्या लिखेंगे मित्रों, सेक 180 प्लस 45 लिखेंगे, ठीक है।
मित्रों सेक 180 में से जुड़ रहा है, देखो 180 में जुड़ रहा है, कुछ 45 जुड़ रहा है, 180 में कुछ जुड़ेगा तो थर्ड में पहुंच जाएगा, ये थर्ड क्वाड्रेंट हो गया और थर्ड में सेक हमारा माइनस का होता है, ठीक है, थर्ड में सेक माइनस का होता है, माइनस लगा देंगे। सेक 180 में चेंज नहीं होगा तो सेक का सेक ही रहेगा और 45 आ जाएगा। सेक 45 का मान हमें टेबल से लिख लेना है। मित्रों सेक होता है कॉस का उल्ट रिवर्स होता है। कॉस 45 की वैल्यू एक बटा वर्गमूल दो होती है, इसलिए इसकी वर्गमूल दो बटा एक हो जाएगी, यानी कि माइनस का वर्गमूल दो आंसर आ जाएगा। ठीक है, ऐसे बहुत सारे हैं मित्रों, मैं आपको टेन दो सौ पच्चीस निकाल कर दिखाता हूँ। टेन दो सौ पच्चीस में इसको लिखेंगे आप टेन एक सौ अस्सी प्लस पैंतालीस लिखेंगे, ठीक है। टेन एक सौ अस्सी में जुड़ रहा है, दूसरे में दूसरे में टेन प्लस का ही होता है और टेन एक सौ अस्सी में बदलेगा भी नहीं तो टेन का टेन ही रहेगा, टेन पैंतालीस और टेन पैंतालीस का मान एक होता है मित्रों। ठीक है, एक क्वेश्चन और लेते हैं मित्रों, साइन एक सौ पैंतीस, ठीक है, साइन एक सौ पैंतीस हमने किया तो नहीं ना, साइन एक सौ पैंतीस नहीं किया है, साइन एक सौ पैंतीस ले लेते हैं तो साइन एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस चेंज नहीं कर रहे हैं, दूसरे में दूसरे में प्लस का ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कितनी वैल्यूज हो जाएगी मित्रों, यहाँ पर हो जाएगी साइन चेंज नहीं होगा, साइन पैंतालीस हो जाएगा और इसका मान प्लस एक बटा वर्गमूल दो हो जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार हम निकाल सकते हैं कॉस दो सौ चालीस। कॉस दो सौ चालीस मित्रों, कॉस एक सौ अस्सी प्लस साठ अंश लिख सकते हैं। एक सौ अस्सी में जुड़ रहा है तो थर्ड में पहुंच गया है ना, ये थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंच जाएगा। तो थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस होता है माइनस का माइनस लगा देंगे और कॉस चेंज नहीं होगा क्योंकि एक सौ अस्सी है तो कॉस साठ रहा और माइनस कॉस साठ का मान होता है एक बटा दो, तो वैल्यूज आ जाएगी माइनस की एक बटा दो। तो मित्रों इस प्रकार आप कोई सा भी मान जीरो से लेकर नब्बे तक का याद कर लीजिएगा टेबल के द्वारा बहुत ही ईजीली, तो कोई सा भी मान हम तीन सौ साठ तक निकाल सकते हैं बहुत ईजीली। ठीक है,
तो मित्रों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अतः निवेदन है वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर दें ताकि अन्य लोग भी इसका लाभ ले सकें। साथ ही अपने सुझाव व समस्या हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर भेजें। मित्रों आज के प्रश्नों की पीडीएफ भी आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलता हूँ अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आगे चाहता हूँ आपका बहुत बहुत धन्यवाद।